Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। बंधन बैंक पे अपने पूरे टारगेट अचीव होने के बाद मैं वीडियो अपलोड नहीं किया। क्यों नहीं किया ये आपको भी बताया, क्योंकि हमारे टारगेट यहाँ पे अचीव हो गए, स्टॉक गिर गया। गिरने के बाद जानबूझ के जो यहाँ पे बड़ा है ये बायर ट्रैप के लिए बड़ा है, इसीलिए मैं कुछ वीडियो अपलोड नहीं किया था प्रीवियस ब्रेकआउट के सपोर्ट में। और मैं आज इसीलिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि आपको समझाने के लिए, जैसे पिछली बार समझाया था, स्टॉक प्लस लेवल एमएसीडी याद रखना कभी भी, स्टॉक प्लस लेवल एमएसीडी में जो बाइंग देता है इम्प्रॉपर तरीके से, सेलिंग नहीं जाते हुए दोस्तों, वो बाइंग हो ही नहीं सकता। समझ गए? यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसको जाना है सेलिंग, समझ गए, और ये यहाँ पे जा रहा है बाइंग लेकर, बाइंग बाइंग लेकर जा रहा है, समझ गए। तो याद रखो आप, यहाँ पे मार्केट में कभी भी प्लस लेवल एमएसीडी जो न्यूट्रल के ऊपर बनता है, इसके अंदर अगर आप एंट्री गलती से भी ले लोगे बाइंग साइड देख के तो आप फंसोगे। और ये फंसाने के लिए ही स्टॉक ऊपर लेके गया। और स्टॉक जैसा मैं previous time previous breakdown level पे एग्जिट करवा दिया था, यहाँ पे स्टॉक आपको क्या किया, फिर से स्टॉक नीचे लेके गया, यहाँ पे जानबूझ के बायर्स को अट्रैक्ट करके ऊपर गया। और कई लोग बंधन बैंक में यहाँ पे बैठे हुए हैं। मैं सजेस्ट करूंगा यहाँ पे आप मत बैठो, यहाँ पे आप मत बैठो, क्लियरली मत बैठो। और अगर स्टॉक, अगर स्टॉक लेवल ब्रेक कर रहा है ये वाला ऊपर का, डेफिनेटली एक बाइंग पोजीशन बनेगा जो आपको 280 270 तक लेके जाएगा, ये भी बोल रहा हूँ। पर अभी के लिए वो लेवल नहीं बनेगा, अभी के लिए वो लेवल असल नहीं बनेगा, अभी टाइम है उसके लिए। तो ये जब तक क्या करना चाहिए, जब तक यहाँ पे जो जो इम्प्रॉपर बाइंग में बायर को ट्रैप किया है, इसको ये फाइनल क्लब करना है, यहाँ से सेलिंग लेके जाना है, उसके बाद सेलिंग में न्यूट्रल माइनस लेवल, न्यूट्रल के नीचे माइनस लेवल पे पोजीशन बाइंग देना है, उसके बाद ही स्टॉक ऊपर जाना है। और स्टॉक यहाँ पे इम्प्रॉपर बाइंग के लिए बायर को ट्रैप किया 60 आरएसआई। अगर इस बार डिप्रिसिएट हो गया तो अगली बार ये वाले लेवल भी देखने को नहीं मिलेंगे, डिप्रिसिएट नहीं होना ऐसा हम लोग को प्रे करना है। और दूसरा तीसरा स्टॉक के अंदर यहाँ पे जो मैट्रिक्स सीरीज बैठा हुआ है ये 126 पे हो सका तो थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा, 140 150 से ही ये रिट्रेस करना स्टार्ट करेगा, क्योंकि स्टॉक यहाँ पे एक चैनल बना रहा है, ये स्ट्रॉन्गेस्ट चैनल है स्टॉक का। जब तक ये वाला चैनल स्टॉक ब्रेक नहीं करता, चाहे वो नीचे के तरफ हो चाहे वो ऊपर के तरफ, स्टॉक 400-500 के लेवल नहीं पकड़ेगा दोस्तों, जो भी लॉन्ग टर्म की सोच रहे हैं। यही था मेरा अपडेट बंधन बैंक पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.